नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वृषभ लगन और वृषभ राशि के लिए। जो जातक हैं इस वृषभ लगन के और वृषभ राशि वाले, वो कैसे होते हैं, उनकी कुछ विशेषताएँ होती हैं, विशेष प्रकार की कुछ विशेषताएँ होती हैं, उनके कुछ गुण होते हैं, कुछ अवगुण भी होते हैं। और इसके साथ ही बात करेंगे यहाँ पर कुछ राजयोग जो बनते हैं वृषभ लगन वालों की कुंडली में, उनकी भी यहाँ पे बात करेंगे। तो ये वीडियो शुरू से लेके अंत तक पूरा देखिए और आपसे एक रिक्वेस्ट और रहेगी कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, जिससे आपको इस तरह के उपयोगी वीडियो मिलते रहेंगे। तो यहाँ पर हम बात करते हैं वृषभ लगन के लिए। अब यहाँ पर आप देखिए, अगर आपका दो नंबर लिखा हुआ है फर्स्ट हाउस में तो आपका वृषभ लगन है। वृषभ लगन होने के बाद आपका इस तरह से शुरू होगा, जैसे तीन यहाँ हो गया, तीन के बाद पाँच और यहाँ सात होगा, फिर आठ, फिर नौ, दस, ग्यारह, बारह और एक। तो इस तरह से आपकी जो है लगन कुंडली यहाँ पे बनेगी। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपका जो आपकी जो राशि है, आपका जो लगन है, इसका विस्तार ये दो नंबर की राशि है। सबसे पहली राशि मेष है, उसके बाद वृषभ राशि आती है। इसका विस्तार है वो 30 डिग्री से 60 डिग्री तक माना गया है और इसके जो स्वामी हैं वो शुक्र माने गए हैं। ये स्थिर स्वभाव वाली राशि है और इसमें थोड़ा एक ठहराव जैसा कुछ देखने को मिलता है और इस ठहराव की वजह से ये जो जातक हैं इस राशि और इस लगन के जो जातक हैं वो जल्दबाजी करना पसंद नहीं करते। इसके अलावा ये एक पृष्ठोदय राशि होने से पृथ्वी तत्व वाली राशि बन जाती है। अब यहाँ पर कुछ विशेषताएं होती हैं इस जो लगन है उसके जातकों में, राशि के जातकों में, तो उनकी बात कर लेते हैं। देखिए, अगर शुक्र लगन के लॉर्ड हो गए तो लगन पर तो उनका पूर्णतया प्रभाव हो गया, और अगर वो कहीं पे होरोस्कोप में बहुत अच्छी पोजीशन लिए हुए हैं तो आपको काफ़ी सारा भोग विलास और विलासितापूर्ण जो चीज़ें हैं, धन और वैभव प्रदान करेंगे। तो यहाँ पर जो शुक्र की स्थिति है उसको भी काफ़ी ज़्यादा महत्व दिया जाता है, क्योंकि अगर शुक्र की स्थिति अच्छी नहीं है तो कहीं ना कहीं वो आपको बैड रिजल्ट्स दे सकते हैं और उसके बाद आपको जो आपका लगन है, जिस प्रकार का आपका लगन है, वैसी लाइफ आपकी नहीं रहने वाली। इसके अलावा एक बात और है, यहाँ पर जो सिक्स्थ हाउस है, जो ये सिक्स्थ हाउस है, इसमें अगर शुक्र बैठे हों, लगन से अगर सिक्स्थ हाउस में बैठे हों, तो यहाँ पर शुक्र को बुरा नहीं माना जाएगा। और यहाँ पर क्योंकि शुक्र की खुद की राशि आती है, यहाँ पर शुक्र की जो खुद की राशि है दूसरी वाली तुला राशि वो यहाँ पर आती है, तो उस वजह से यहाँ पर शुक्र का आना अच्छा ही माना जाएगा। यहाँ पर कोई बुरे रिजल्ट शुक्र नहीं देंगे। तो यहाँ पर इसके अलावा जो एक जातक का जो स्वभाव होता है, ये एक सौंदर्य प्रेमी होते हैं, प्रेम की चाहत इनमें बहुत ज़्यादा होती है और इनका व्यक्तित्व काफ़ी आकर्षक होता है, पर्सनैलिटी बहुत ही अच्छी होती है, किसी को भी अपने व्यक्तित्व से ये प्रभावित कर लेते हैं। लेकिन अगर इनके लगन पर यानी फर्स्ट हाउस पर अगर कोई बुरा प्रभाव है, शनि की कोई दृष्टि है कहीं से, तो हो सकता है कि कुछ जो है इनमें व्यक्तित्व में उतना निखार नहीं हो इनके व्यक्तित्व में, वरना इनका व्यक्तित्व है वो काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी पर्सनैलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होती है इनकी पर्सनैलिटी। और इसके अलावा इनका चेहरा देखकर आप इनकी वास्तविक उम्र नहीं बता सकते, क्योंकि इनका चेहरा है वो हमेशा एक युवा जैसा ही दिखता है और इनकी जो बाल, सिर के जो बाल हैं वो भी काफ़ी टाइम बाद सफ़ेद होते हैं, काफ़ी लंबी उम्र तक इनके बाल हैं वो काले रहते हैं। इसके अलावा ये एक कलात्मक, इनमें जो ये जातक हैं इनमें कलात्मकता होती है और खाने पीने के शौकीन, भोग विलास करने के शौकीन ये लोग होते हैं। घर से बाहर घूमना फिरना, इसके अलावा आराम पसंद होते हैं और इनमें थोड़ा स्वार्थीपन भी रहता है, ये थोड़े स्वार्थी भी होते हैं और नशे के आदि बहुत जल्दी बन जाते हैं ऐसे लोग। और इसके अलावा जो इनका जीवन साथी है, इनका जो जीवन साथी है उनसे इनको बहुत सारी अपेक्षाएं रहती हैं, क्योंकि ये भोग विलास तो करते ही हैं। इसके अलावा शुक्र हो गए तो शुक्र जो है वो इसी प्रकार की चीज़ें देता है, काम वासना बहुत ज़्यादा शुक्र देता है। तो इस वजह से इनका जो सेवन्थ हाउस है या इनकी जो काम वासना है या उनकी जो सेक्स लाइफ है उससे रिलेटेड इनको अपेक्षाएं काफ़ी ज़्यादा होती हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये जो जातक हैं वो काफ़ी हष्ट-पुष्ट होंगे, क्योंकि शुक्र का लगन है शुक्र का, इस वजह से शुक्र की विशेषताएं इनके शरीर में निश्चित रूप से आएंगी। मजबूत कद के होंगे, मजबूत जो है इनका शरीर रहेगा और थोड़े स्वाभिमानी होंगे, स्वच्छंद विचारों वाले होंगे, दयालु होंगे, ये सहनशील होते हैं, वाणी इनकी काफ़ी मधुर होती है और अपनी जो मधुरता है, वाणी की मधुरता और इनका जो आकर्षक व्यक्तित्व है उसकी वजह से ये काफ़ी लोगों को प्रभावित कर सकते हैं एक साथ। इसके अलावा ये लोग शारीरिक रूप से परिश्रमी होते हैं, क्योंकि शारीरिक ताकत इनमें काफ़ी होती है, शारीरिक रूप से काफ़ी परिश्रमी होते हैं और भोग विलास की बहुत ज़्यादा इच्छा रहती है। ये मान लीजिए कि भोग विलास अपने चरम पर होता है इनमें। और अगर शुक्र की स्थिति बहुत ही अच्छी हो, कहीं पर अगर शुक्र या तो लगन में ही हो या फिर लगन पर कहीं से दृष्टि पड़ रही हो शुक्र की, तो भोग विलास की जो है वो चरम सीमा भी ये पार कर लेते हैं। इसके अलावा ये अपनी, अपने जो हार्ड वर्क है या अपनी जो इनकी योग्यता है उसके आधार पर ये काफ़ी उच्च पद समाज में और गवर्नमेंट में प्राप्त करते हैं। इनको समाज में काफ़ी प्रतिष्ठा मिलती है और कोई भी कोई भी इनकी ओर जल्दी से आकर्षित हो जाता है। इसके अलावा ये थोड़े अड़ियल स्वभाव वाले होते हैं और जो कुछ भी ठान लेते हैं वो करके ही छोड़ते हैं। इसके अलावा ये शांत और गंभीर होते हैं, ज़्यादा भागदौड़ पसंद नहीं करते, कोई भी निर्णय जल्दबाजी में नहीं लेते, इनको जल्दबाजी है वो पसंद नहीं है ऑलरेडी। और इनके जीवन में थोड़ा ठहराव सा भी रहता है, जीवन में जल्दी जल्दी बदलाव नहीं आते और ना ही ये चाहते हैं कि हमारे जीवन में जल्दी बदलाव आए। इसके अलावा ये एक स्थान पर बहुत समय तक टिक कर रह सकते हैं, या ये मान लीजिए कि इनकी जो भी क्रियाशीलता होती है, इनकी जो एक्टिविटीज़ होती है, उनमें थोड़ा सा ठहराव होता है और अपने जीवन में जल्दी से कोई बदलाव नहीं चाहते और इनके जो विचार हैं उनमें भी ये जल्दी से बदलाव नहीं करते। इसके अलावा इनको क्रोध कम आता है, लेकिन जब भी क्रोध आता है तो आप इनके क्रोध को शांत नहीं कर सकते। इनको एक बार अगर क्रोध आ गए तो इनके क्रोध को रोकना काफ़ी मुश्किल होता है और ये थोड़े से एकांत प्रिय होते हैं। ज़्यादा भीड़ भाड़ वाला एरिया या ज़्यादा भीड़ भाड़ इनको चारों ओर, अपने चारों ओर पसंद नहीं होती है। इसके अलावा जो वृषभ राशि या ये जो लगन है, ये इसका मैंने पहले भी बताया आपको, यहाँ पर इनकी खुद की राशि आती है शुक्र की, जो कि तुला तुला राशि आती है यहाँ पे। तीन, चार, फिर पाँच बन जाएँगे, छः और सात। देखिए सात नंबर आया ना यहाँ पे, सात नंबर आने से यहाँ पे आई तुला राशि। अब ये खुद की राशि है तो जो सिक्स्थ हाउस के रिजल्ट हैं वो इनको अच्छे ही मिलेंगे। और शुक्र की स्थिति पे भी बाकी चीज़ें डिपेंड करती हैं कि शुक्र किस प्रकार के बैठे हैं इनकी होरोस्कोप में, कौन से भाव में बैठे हैं, उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट हैं उनमें भिन्नता रहती है। तो वो आप अपना खुद चेक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर कुछ शुभ ग्रह और अशुभ ग्रहों की बात कर लेते हैं वृषभ लगन में। बुध बुध पंचमेश और धनेश होने के कारण इनको शुभ परिणाम देते हैं।
लेकिन अगर बुध इनके होरोस्कोप में पीड़ित होते हैं तो इनको काफ़ी दिक्कतें होती हैं इन भावों के शुभ परिणामों से। इसके अलावा शनि शनि काफ़ी योग कारक होते हैं, ज़बरदस्त योग कारक होते हैं शनि, और ये काफ़ी शुभ फल देते हैं इनको। नवमेश और दसमेश होकर केंद्र त्रिकोण के स्वामी बन जाते हैं और शनि इनको शुभ परिणाम प्रदान करते हैं। इसके अलावा अशुभ ग्रहों की बात करें तो चंद्रमा चंद्रमा इनके तृतीयेश हो जाते हैं। चार नंबर यहाँ आएगा, दो तीन चार, थर्ड हाउस में आएगा, तो ये तृतीयेश हो जाते हैं, फिर अशुभ हो जाते हैं तृतीयेश होके। सूर्य हैं वो चतुर्थेश होने से सम हो जाते हैं और मंगल सप्तमेश और द्वादशेश होने से अत्यंत अशुभ माने गए हैं। अगर मंगल की, अगर मंगल इनके सेवंथ हाउस में ही हो तो इनको मैरिज लाइफ में काफ़ी दिक्कतें होती हैं, काफ़ी लड़ाई झगड़े का इनको सामना करना पड़ता है। गुरु इनका अष्टमेश यानी नौ नंबर यहाँ आएगा, गुरु अष्टमेश और एकादशेश होने से अशुभ बन जाता है, क्योंकि अशुभ भावों से संबंध बना लिया इन्होंने तो अशुभ हो जाएंगे ये ग्रह। इसके अलावा हम देखते हैं कुछ विशेष योग जो वृषभ लगन वालों की कुंडली में बन सकते हैं या बनते हैं। अगर लगन में शनि हो, अगर यहाँ पर जहाँ दो नंबर लिखा हुआ है वहीं शनि हो तो काफ़ी योग कारक होगा। केंद्र त्रिकोण का स्वामी होने से यहाँ पर पूर्ण राजयोग शनि देता है। यदि शुक्र और शनि का संबंध किसी भी प्रकार से बन जाता है तो बहुत लाभ इनको मिलता है। सूर्य और बुध की युति कहीं भी हो तो योग कारक रहेगी। इसके अलावा सूर्य, बुध और शुक्र अगर तीनों की युति है तो राजयोग जैसा फल इनको मिलेगा। इसके अलावा शनि नवम भाव या दसम भाव में, सूर्य और बुध चतुर्थ या पंचम भाव में हो तो श्रेष्ठतम राजयोग देते हैं, राजयोग जैसा फल देते हैं। वृषभ लगन में यदि राहु की जो श्रेष्ठ स्थिति होती है वो टेंथ हाउस में होती है। टेंथ हाउस में राहु की सर्वश्रेष्ठ स्थिति होती है, सर्वोत्तम स्थिति होती है, जिससे ये वृषभ लगन वाले जातकों को राजनीति में काफ़ी उच्च स्तरीय सफलता प्रदान करते हैं, काफ़ी उच्च स्तरीय पद दिलाते हैं। इसके अलावा शुक्र और बुध की जो युति है वो ऐसे जातकों को श्रेष्ठ ज्योतिषी बना सकती है। अकेला शुक्र अगर चतुर्थ हाउस में हो, यहाँ पे अगर शुक्र हो अकेला, तो जीवन भर इनको वाहन का सुख देता है और इनको जो घर है, इनका जो घर है वहाँ पे इनको काफ़ी खुशियाँ देता है।
और इनको जो भवन है, भवन का सुख भी इनको काफ़ी अच्छा मिलता है, यानी भोग विलास वाला जो सुख है इनको काफ़ी मिलता है। तो हमने इस वीडियो में बात की वृषभ लगन वालों की कुछ विशेषताएं और इनके लिए अशुभ और जो शुभ प्लेनेट हैं उनकी बात कर ली और कुछ विशेष योगों की बात हमने की। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।